हेलो फ्रेंट्स, मैं आपको एक ground floor का बहुत अच्छा flat दिखा रहो है जो कि ground floor पे है और luxurious बना हुआ है यह इसकी गली है काफी गली चोडी है हम मैं आपको flat का entry दिखा रहो है कि यहां जब entry करते हैं तो इसी के साथ में drawing room निकि 50 गच का यह flat है जिसके अंदर इतना ही बन सकता है सबसे पहले घोसते ही ये ड्राइंग रूम है इसके साथ मैं ये सोफे भी मिल रहे है जो एल शेप में सोफे डले हुए अच्छी लोकेशन पर अच्छा फ्लैट है आप इसको देखने का प्लान कर सकते हैं अच्छे से मैं आपको दिखा रहा हूँ ओपर का जो डिजाइनिंग है आप देख रहे हैं किस तरीके से इन्होंने डिजाइन किया हुआ है पूरी फाल्चिलिंग को कि वाल टू वाल इन्होंने टाइल लगाई हुए है और यह सोफे पड़े हुए हैं यह सोफे इस फ्लैट के साथ ही मिल रहे हैं यह साथ में टीवी पैनल है अच्छी लोकेशन पर फ्लैट है यह शकरपूर के अंदर है आप इसको देखने का और लेने का प्लांड कर सकते हैं अभी मैं आपको सबसे पहले यहां पर केचन दिखा देता हूं केचन पूरी फाइवर से बनी हुई है यानि कि इसमें दिमक अगरा नहीं लग सकती यू एल शेप में गेचले अगरा इसके काफी मजबूत हैं चिमनी अल्रीडी लगी हुई है आप इसको देखने का और लेने का प्लांद कर सकते हैं बहुत अच्छी लोकेशन पर फ्लैट है अब मैं आपको यहां से ड्राइंग रूम दिखा दे रह सामने टीवी पैनल केचन मैंने जैसे कि आपको दिखा ही दिए अब मैं आपको फर्स बैटरूम दिखा रहा हुँ फर्स बैटरूम दिखाने से पहले मैं आपको यह जो कॉमन रूम है इसके साथ में यह एक छोड़ा सा स्पेस हाजा था क्योंकि पचास गज के अंदर ज्य आप इसको लेने का प्लान कर सकते हैं अब मैं आपको यह बैडरूम दिखा रहा हुँ यह उपर का आप डिजाइन देख रहे हैं यह बैडरूम है बैडरूम के अंदर एक अल्मीरा है कि आधे से कम इसकी टाइल्स लगी हुए है इसके अंदर यह वन प्लस वन बोल सकते हैं या फिर वन प्लस हॉल बोल सकते हैं अच्छा फ्लैट है यह ग्राउंड फ्लोर पर मिल रहा है आपको और यह साथ में अल्मीरा दी हुए है इन्होंने जैसे कि गली मैंने आपको बताई दिया है गली काफी चौड़ी है इसके इसके टू साइट से एंट्री है एक एंट्री इधर से भी है आप इसको देखने का और लेने का प्लान कर सकते हैं साइट विजिट के लिए प्लीज मेरे को कॉल किजिएगा थैंक्यू